हे दोस्तों, स्वागत है आप सबका। मैं हूं digital marketing expert, motivational speaker, founder of voxmediasolutions.com। आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि आप दोस्तों अपना फ्री में ecommerce website कैसे बना सकते हैं। दोस्तों अगर आप एक एंटरप्रेन्योर है, आप एक लोकल बिजनेसमैन है, या फिर दोस्तों आप एक स्टूडेंट, हाउसवाइफ है, या फिर जॉब पर्सन है और दोस्तों आप अपने लिए दोस्तों एक फ्री में ecommerce website बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको step by step complete guide करने वाला हूं कि दोस्तों आप एक फ्री में ecommerce website कैसे बना सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों मैं आज आपको एक फ्री में ecommerce website बना के भी सिखाने वाला हूं और आपको बताने वाला हूं कि आप दोस्तों अपना एक फ्री में डोमेन नेम कैसे ले सकते हैं, होस्टिंग कैसे ले सकते हैं, एक फ्री में थीम कैसे ले सकते हैं और कंप्लीटली दोस्तों स्टेप बाय स्टेप आप अपने लिए दोस्तों एक फ्री में ecommerce website कैसे बना सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको step by step complete guide करने वाला हूं। तो दोस्तों अगर आप भी सीखना चाहते हैं कि आप अपने बिजनेस के लिए दोस्तों फ्री में ecommerce website कैसे बना सकते हैं, अपने प्रोडक्ट कैसे लिस्ट कर सकते हैं और घर बैठे दोस्तों आप अच्छा खासा पैसा कैसे कमा सकते हैं, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों अगर आपको ऐसे वीडियोस लगातार देखने हैं, अगर आपको डिजिटल मार्केटिंग सीखनी है, मोटिवेशनल वीडियो देखने हैं या बिजनेस से रिलेटेड वीडियोस लगातार देखने हैं तो चैनल अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नीचे जो आपका रेड बटन का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उस पर क्लिक कर लीजिएगा और साथ ही साथ जो बेल आइकन का बटन आएगा उस पर भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको नई वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। और दोस्तों आप ऐसे हमेशा डिजिटल मार्केटिंग सीखते रहे, मोटिवेशनल वीडियो देखते रहे और अपने बिजनेस को ग्रो करते रहे। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता देता हूं कि आप अपने बिजनेस के लिए दोस्तों फ्री में ecommerce website कैसे बना सकते हैं।
दोस्तों free ecommerce website बनाने के लिए सबसे पहले आपको गूगल पर विजिट करना है और गूगल पर विजिट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर टाइप करना है free ecommerce website और उसके बाद दोस्तों आपको सर्च बटन पर क्लिक कर देना है। सर्च बटन पर दोस्तों आप जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों गूगल के अंदर आपके सामने काफ़ी सारी वेबसाइट्स और उनके ऑफिशियल लिंक्स आ जाएंगे, जिनकी मदद से दोस्तों आप अपना free ecommerce website store आप सेटअप कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों इनमें से ऐसी बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जिनके ऊपर आपको एक फ्री वेबसाइट बनाने का मौका तो मिल जाएगा, लेकिन कुछ टाइम के बाद आपको यहाँ पे पेमेंट्स जो है करने पड़ेंगे और उसके बाद ही आप अपना जो स्टोर है वो आप अपना जो है रेगुलर यहाँ पर चला सकते हैं। लेकिन दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसी वेबसाइट के बारे में बताने वाला हूँ जहाँ पे आप अपना fully free e commerce website setup कर सकते हैं और जब तक दोस्तों आप चाहें आप अपना स्टोर चला सकते हैं, फ्री में आप अपने प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं, प्रोडक्ट ऐड कर सकते हैं और जो भी आपके प्रोडक्ट सेल होंगे वो सारे के सारे पेमेंट आप अपने बैंक में ईजिली ले सकते हैं। दोस्तों इस वेबसाइट का नाम है free web store dot com, यहाँ पे आप देख सकते हैं और यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं create your free e commerce website. तो दोस्तों अगर आपको भी अपना free e commerce website setup यहाँ पे करना है तो अब आपको क्या करना है, इस वाला जो Official website का लिंक आपको दिख रहा है इस वाले लिंक पे दोस्तों आपको क्लिक कर देना है। लिंक पे दोस्तों आप जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं free web store dot com का जो Official website है वो आपके सामने खुल गया है और यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं create your free e commerce website. और दोस्तों आप एक और चीज़ यहाँ पे देख सकते हैं, आपको कुछ यहाँ पे नंबर्स दिख रहे होंगे जिसमें 7,41,661 के समथिंग यहाँ पे आपको कुछ ऑनलाइन स्टोर दिख रहे होंगे जो already free web store dot com पर क्रिएट हो चुके हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों आपको यहाँ पे गेट स्टार्टेड का बटन भी दिख रहा है, जिस पे क्लिक करके आप अपना फुल ecommerce website यहाँ पे सेटअप कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों गेट स्टार्टेड पे क्लिक करने से पहले और यहाँ पे ecommerce website बनाने से पहले मैं आपको कुछ बातें बताना चाहूँगा। जैसे कि मैं आपको हर एक वीडियो में बताता हूँ दोस्तों, अगर आपको यहाँ पे free ecommerce website बनाना है तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप इसके बारे में जो भी इन्फॉर्मेशन है वो पहले पढ़ लीजिए कि आप यहाँ पे वेबसाइट कैसे बना सकते हैं, एसएसएल आपको मिलेगा कि नहीं, डोमेन नेम आपको फ्री मिलेगा कि नहीं, और कैसे कैसे आप अपना जो है फुली ecommerce website यहाँ पे सेटअप कर सकते हैं, वो पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन आप एक बार पढ़ लीजिएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपने पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन पढ़ ली होगी। एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ दोस्तों, ये जो आप वीडियो देख रहे हैं ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए बनाया गया है और इसके अंदर जो भी आपको प्लान्स और प्राइस वगैरह दिए गए हैं हमारी तरफ से हम आपको कोई भी प्लान और प्राइस रिकमेंड नहीं कर रहे हैं। तो अब दोस्तों मैं आपको एक स्टोर यहाँ पे सेटअप करके बता देता हूँ कि आप अपना फ्री में ecommerce website यहाँ पे कैसे सेटअप कर सकते हैं। दोस्तों फ्री में ecommerce सेटअप करने के लिए आप यहाँ पे देखिए गेट स्टार्टेड वाला जो आपको बटन दिख रहा है, इस वाले बटन पे दोस्तों आपको क्लिक कर देना है। बटन पे क्लिक करते ही दोस्तों अब आपके सामने यहाँ पे एक नया पेज खुल जाएगा और इसको आप थोड़ा सा दोस्तों यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करिए। नीचे स्क्रॉल डाउन, नीचे दोस्तों आप जैसे स्क्रॉल डाउन करेंगे यहाँ पे आपको देखिए कुछ डिजाइन्स मिलेंगे, यानी कि आपको टेम्पलेट्स या फिर आप थीम भी बोल सकते हैं वो मिलेंगे, जिसकी मदद से दोस्तों आप अपना ecommerce website अच्छे से आप डिज़ाइन कर पाएंगे। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं जो भी आपको डिज़ाइन अच्छा लग रहा आपकी वेबसाइट के लिए कि आपको कैसा डिज़ाइन चाहिए वो डिज़ाइन आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं और दोस्तों उसको इंस्टॉल करके आप अपनी वेबसाइट यहाँ पे डिज़ाइन कर सकते हैं। आप ये वाला थीम दोस्तों देख सकते हैं, ये वाला डिज़ाइन देख सकते हैं, इसके अंदर आपको अच्छा ecommerce का डिज़ाइन भी दिख रहा है और दोस्तों ये एकदम अमेजोन फ्लिपकार्ट की तरह लग रहा है मुझे तो, तो काफ़ी अच्छा डिज़ाइन लग रहा है। ये वाला देख सकते हैं आप, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छा डिज़ाइन लग रहा है। तो अगर आपको इस थीम को अपने वेबसाइट के अंदर यूज़ करना है और इस तरह का वेबसाइट आपको डिज़ाइन करना है तो अब आपको क्या करना है दोस्तों, सेलेक्ट डिज़ाइन वाला ऑप्शन आपको यहाँ पे क्लिक करना है। वैसे आप अपने अकॉर्डिंग जो भी थीम आपको बेस्ट लगता है उस थीम को आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। सेलेक्ट डिज़ाइन पे क्लिक करते हैं दोस्तों आप जो आपने डिज़ाइन यूज़ किया है वो अब आपकी वेबसाइट के अंदर इंस्टॉल हो जाएगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे जो free web store dot com है इस पर अपना अकाउंट भी आपको क्रिएट करना है, ताकि अकाउंट क्रिएट करने के बाद आपको यहाँ पे डोमेन नेम मिले और डोमेन नेम मिलने के बाद दोस्तों आप अपना स्टोर और आप अपने टेम्पलेट्स को यूज़ कर सकें। तो यहाँ पे दोस्तों आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन मांगी जा रही है, जिसके बाद दोस्तों free web store dot com में आपका जो है एक अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। तो सबसे पहले आप यहाँ पे दोस्तों अपना पूरा का पूरा इन्फॉर्मेशन एक बार भर लीजिए। तो दोस्तों मैंने अपनी पूरी की पूरी डिटेल यहाँ पे भर ली है। डिटेल भरने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, यहाँ पे क्रिएट अकाउंट वाले ऑप्शन जो बटन है इस वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। बटन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके सामने एक और नया पेज खुल जाएगा, जिसके अंदर दोस्तों आपको जो साइन अप का आपका प्रोसेस है वो अब आपको कंप्लीट करना है। जो भी जीमेल एड्रेस आपने यूज़ किया दोस्तों इस वेबसाइट के अंदर अपना अकाउंट क्रिएट करने के लिए, सबसे पहले आप उसको वेरीफाई कर लीजिए। तो दोस्तों मैंने अपने अकाउंट को अपने जीमेल अकाउंट में जाके अपना अकाउंट मैंने एक्टिवेट कर लिया है। अकाउंट एक्टिवेट करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, दोबारा से यहाँ पे आपको दोबारा से एक बार लॉगिन करना है और जो भी जीमेल आपका है उसको आप डाल के अपना पासवर्ड आप यहाँ पे टाइप करिए और लॉगिन वाले बटन पे आप क्लिक करिए तो आपका जो डैशबोर्ड है वो आपके सामने खुल जाए। लॉगिन करने के बाद दोस्तों अब आपके सामने एक और नया पेज यहाँ पे खुल जाएगा और इस पेज के अंदर दोस्तों आपसे कुछ सवाल पूछे जाएंगे फ्री वेब स्टोर की मदद से। यहाँ पे आपसे रोबोटिक सवाल पूछे जाएंगे जिनके आपको सही सही जवाब आपको देने हैं, या फिर अगर आप चाहें तो कुछ गलत जवाब भी दे सकते हैं, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये कुछ सवाल आपसे पूछे जा रहे हैं, उन सवालों को आप एक बार यहाँ पे कंफर्म कर लीजिएगा। मैं अपने सारे के सारे सवाल यहाँ पे एक बार कंफर्म कर लेता हूँ। तो दोस्तों अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सारे के सारे सवाल कंफर्म हो गए हैं और जो भी आपके सवाल हैं रोबोटिक होते हैं। और ये कंफर्म होने के बाद अब आपको यहाँ पे देखिए ये गेट स्टार्टेड वाला बटन आपको मिल जाएगा। इस वाले बटन पे दोस्तों आपको क्लिक कर देना है। बटन पे दोस्तों आप जैसे क्लिक करेंगे अब आपके सामने एक नया पेज खुल जाएगा और इसके अंदर दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं ये पूरा का पूरा आपका एक डैशबोर्ड है, जहां से दोस्तों आप अपना पूरा का पूरा अपनी ecommerce स्टोर जो भी आपने सेटअप किया है उसको आप इस डैशबोर्ड की मदद से दोस्तों आप मैनेज कर सकते हैं। वैसे आप इसको एक कंट्रोल पैनल भी बोल सकते हैं, जैसे कि आपके पास वर्डप्रेस में पीएचपी कोडिंग में कंट्रोल पैनल्स होते हैं अपनी वेबसाइट को मैनेज करने के लिए। वैसे ही दोस्तों आपका जो स्टोर आपने फ्री वेब स्टोर डॉट कॉम पर बनाया है उसका कंट्रोल पैनल है ये आपके सामने, जिसकी मदद से दोस्तों आप अपने पूरे के पूरे स्टोर को आप इजीली यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। और जो भी दोस्तों आपको प्रोडक्ट वगैरह बनाने हैं, सेल करने हैं, जो भी आपको करना है वो आप यहाँ से ईजिली कर सकते हैं। तो दोस्तों आप इसका यूज़ कैसे कर सकते हैं और कैसे दोस्तों आप अपने प्रोडक्ट वगैरह ऐड करके सेल कर सकते हैं वो भी अब मैं थोड़ा थोड़ा आपको गाइड कर देता हूँ। सबसे पहले दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको एक ये वाला मेन्यू मिल रहा है। इस मेन्यू के अंदर दोस्तों आपको यहाँ पे होम पेज मिल रहा है, जो अभी आपके सामने होम पेज खुला हुआ है, यही आपका होम पेज है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे ऑर्डर्स वाला बटन जो है मेन्यू भी देख सकते हैं। ऑर्डर्स के अंदर दोस्तों आप ओवरव्यू देख सकते हैं, लिस्ट ऑल ऑर्डर्स आप देख सकते हैं, चेकआउट देख सकते हैं, कस्टमर्स के बारे में आप थोड़ी डिटेल ले सकते हैं, इनवॉइसेस यानी कि बिल भी आप यहाँ पे बना सकते हैं। उसके साथ साथ दोस्तों आप यहाँ पे मैनेज के ऑप्शंस भी मिले हैं। मैनेज के अंदर दोस्तों आप अपने प्रोडक्ट को मैनेज कर सकते हैं, पेजेस को मैनेज कर सकते हैं, इमेज को, शिपिंग को आप यहाँ से इजीली मैनेज कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे डिज़ाइन के भी अंदर आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे, जैसे कि आप यहाँ पे देखिए थीम एडिटर भी आपको मिल जाएगा, आप स्विच थीम यानी और थीम भी दूसरा यूज यूज़ कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। स्लाइड शो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों आपको यहाँ पे मार्केटिंग के ऑप्शंस भी मिल रहे हैं, जिसके अंदर दोस्तों आप अपना डोमेन नेम अपने अकॉर्डिंग चूज कर सकते हैं, SEO कर सकते हैं, सोशल मीडिया मार्केटिंग आप कर सकते हैं, आप गूगल टूल्स को भी यूज़ कर सकते हैं, फेसबुक मार्केटिंग भी आप यहाँ से यूज़ कर सकते हैं, मार्केटिंग के, के ऑप्शंस भी आपको मिल जाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों आप यहाँ पे सेटिंग, सपोर्ट और ऐप स्टोर भी देख सकते हैं। ये आपका एक मेन्यू है। उसके साथ साथ दोस्तों आपको यहाँ पे भी मेन्यूज मिलते हैं, जिसके अंदर आपको ऐड और एडिट का ऑप्शन मिल जाएगा, जिसकी मदद से दोस्तों आप अपने प्रोडक्ट ऐड कर सकते हैं, पेजेस ऐड कर सकते हैं, कैटेगरीज और इमेजेस ऐड कर सकते हैं। प्रोडक्ट ओवरव्यू आपको दिख रहा है, व्यू ऑर्डर्स दिख रहा है, सॉरी आपको यहाँ पे जो भी आपके ऑर्डर्स आपको आएंगे वो आपको यहाँ पे दिखेंगे।
डोमेन नेम आपको यहाँ पे अटैच करना है, कोई सब डोमेन वगैरह बनाना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। तो ये सारा का सारा दोस्तों आपका एक डैशबोर्ड है जिसकी मदद से दोस्तों आप अपना पूरा का पूरा ecommerce website आप सेटअप कर सकते हैं। तो अब दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका जो पहला प्रोसेस है वो तो आपका कंप्लीट हो गया है अपना ecommerce website स्टोर बनाने का। यहाँ पे आप देख सकते हैं गेट स्टार्ट करने के लिए आपको अपना ecommerce स्टार्ट स्टार्ट करने के लिए आप यहाँ पे कुछ और ऑप्शंस को भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए सबसे पहले आप यहाँ पे कस्टमाइज डिज़ाइन, आप अपने डिज़ाइन को चेंज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो आप यहाँ पे देखिए गो वाले बटन पे क्लिक करिए। गो वाले बटन पे दोस्तों आप जैसे क्लिक करेंगे अब आप यहाँ पे देख सकते हैं जो आपने थीम इंस्टॉल किया था वो थीम आपके यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका फुली थीम यहाँ पे इंस्टॉल हो गया है और इस प्रकार से अभी आपका वेबसाइट दिख रहा है। लेकिन दोस्तों ये आपका कंप्लीट वेबसाइट नहीं है, कंप्लीट ecommerce सॉल्यूशन नहीं है, स्टोर नहीं है। अब आपको इसको अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज़ करना पड़ेगा। जैसे भी आपको अपनी वेबसाइट का लुक चाहिए फ्री में, वो आपको अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे कस्टमाइज़ करना पड़ेगा। कस्टमाइज़ दोस्तों आप कैसे कर सकते हैं, वेरी ईजी है। वर्डप्रेस की तरह आपको यहाँ पे दिखेगा कंप्लीट। आप यहाँ पे सबसे पहले दोस्तों लोगो डिज़ाइन करना चाहते हैं, लोगो के अंदर आप कुछ चेंजेस करना चाहते हैं, अपना लोगो चेंज करना चाहते हैं तो देखिए आप यहाँ पे जो भी आपको यहाँ पे लोगो दिख रहा है उसको आप यहाँ से इजीली चेंज कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे हेडर्स के अंदर कुछ चेंजेस करना चाहे तो हेडर्स के अंदर भी चेंजेस कर सकते हैं। आप यहाँ पे देखिए स्लाइडर शो, अगर आपको ये हटाना है स्लाइडर, स्लाइडर आपको चेंज करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। आपको प्रोडक्ट वगैरह ऐड करने हैं, फ्यूचर प्रोडक्ट, बैनर्स वगैरह ऐड करने हैं, कॉन्टैक्ट डिटेल आपको देनी है, सोशल मीडिया अकाउंट्स लगाने हैं, सारे के सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल रहे हैं। साथ ही साथ दोस्तों आप यहाँ पे कलर और फॉन्ट्स के ऑप्शन भी देख सकते हैं। जिस भी प्रकार से आपको कलर ऑप्शंस और फॉन्ट्स वगैरह चेंज करने हैं, सारे के सारे ऑप्शंस आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं और अपने थीम को आप ईजिली डिज़ाइन कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपका ये जो कस्टमाइज डिज़ाइन वाला ऑप्शन है वो भी आपका कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्रीन बटन आ गया है और अपने अकॉर्डिंग आप डिज़ाइन कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे होम पेज भी डिज़ाइन कर सकते हैं। होम पेज के अंदर आपको कौन कौन से मेन्यूज रखने हैं, कौन कौन से पेजेस रखने हैं, वो भी आप यहाँ पे डिज़ाइन कर सकते हैं। तो एक बार आप गो वाले बटन पर क्लिक कर दीजिए। गो वाले बटन पर दोस्तों आप जैसे क्लिक करेंगे आप यहाँ पे देख सकते हैं जो होम पेज मैनेज करने के ऑप्शन हैं वो आपके सामने यहाँ पे खुल गया देखिए। और यहाँ से देखिए आप अपना पूरा का पूरा होम पेजेस के अंदर कौन कौन से पेजेस रखने हैं आपको, कौन कौन से नहीं रखने हैं, वो सारे के सारे आप यहाँ पे रख सकते हैं। देखिए होम है, अबाउट है, स्पेशल ऑफर्स है, कार्ट है, कॉन्टैक्ट है। और कोई अगर नया पेज ऐड करना है तो देखिए यहाँ से आप अपना पूरा का पूरा नया पेज ईजिली ऐड कर सकते हैं, कुछ भी ज़्यादा आपको प्रॉब्लम नहीं होगा। उसके बाद आप सेव बटन पर क्लिक करिए और आपको जो भी चेंजेस करने हैं वो आपका ईजिली सेव हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपके बाकी जो स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है वो भी आप कंप्लीट कर लीजिएगा। और कंप्लीट करने के बाद दोस्तों अब आपका जो फुल स्टोर है वो यहाँ पे बन जाएगा, स्टोर जो है वो बन जाएगा। स्टोर बनने के बाद दोस्तों अब आपका अगला काम आपको क्या करना है, वो करना है आपको अपना डोमेन नेम लेना है। डोमेन नेम दोस्तों आप कैसे ले सकते हैं, देखिए अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि साइड में आप थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो वैसे आपको यहाँ पे डोमेन नेम दिख रहा होगा और इसको थोड़ा अगर आप चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे स्टोर नेम आप ले सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। आप यहाँ पे देखिए योर स्टोर नेम आपको दिख रहा होगा, तो इस स्टोर नेम को यानी कि डोमेन नेम को आप चेंज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे देखिए चेंज पे मैं क्लिक कर लेता हूँ और चेंज पे क्लिक करने के बाद दोस्तों मैं अपना डोमेन नेम यहाँ पे ले लेता हूँ।
तो यहाँ देखिए चेंज योर फ्री यूआरएल पे क्लिक करके आप अपना यूआरएल यानी कि डोमेन नेम आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, अभी कुछ भी ले लेता हूँ, वन टू थ्री बॉक्स कार्ट ले लेता हूँ, ठीक है। और ये देखिए सर्च पे मैं क्लिक कर लेता हूँ तो ये वाला डोमेन नेम मेरे को मिलेगा कि नहीं, मैं एक बार देख लेता हूँ। ये देखिए अवेलेबल है और ये चेंज यूआरएल पे क्लिक करिए, आप अपना डोमेन नेम ले सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। देखिए ये हो गया आपका डोमेन नेम आपने चेंज कर लिया। सेव बटन पे क्लिक करना है आपको। ये देख सकते हैं आप, आपका जो ऑन डोमेन नेम है वो यहाँ पे चेंज हो गया। और उसके बाद दोस्तों आपको दोबारा से यहाँ पे होम पे क्लिक करना है। होम पे दोस्तों जैसे क्लिक करेंगे अब आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो डोमेन नेम है वो चेंज हो गया है। और डोमेन नेम चेंज होने के बाद दोस्तों अब आपका जो ecommerce website स्टोर है वो भी आपका यहाँ पे कंप्लीट बन के रेडी हो गया। अब आप इसको दोस्तों प्रीव्यू भी कर सकते हैं, आप देख सकते हैं कि कैसा आपको दिखेगा। तो आप यहाँ पे देखिए प्रीव्यू करने के लिए आप यहाँ पे क्लिक करिए और प्रीव्यू स्टोर पर क्लिक करके आप अपने डोम जो भी आपने ecommerce website बनाई है उसको आप यहाँ पे देख सकते हैं। आप तो ये दोस्तों अब आप देख सकते हैं कि आपके सामने यहाँ पे प्रीव्यू खुल गया है और ये आपका ecommerce website स्टोर है, उसका डोमेन नेम है पूरा वन टू थ्री बॉक्स कार्ट मैंने लिया है और ये आपका थीम है जो आपने इंस्टॉल किया है। अब दोस्तों ये आपका वैसे कंप्लीट सॉल्यूशन नहीं है, इस थीम को दोस्तों आप अपने अकॉर्डिंग डिज़ाइन करिए और अपने अकॉर्डिंग दोस्तों आप अपना जो भी स्टोर है वो आप सेटअप करिए। वैसे यहाँ पे दोस्तों अगर आप अपना कस्टमाइज़ करेंगे तो कोई भी पेमेंट्स वगैरह आपको नहीं देने पड़ेंगे, ये बिल्कुल फ्री है और बहुत खूबसूरत ecommerce website स्टोर आप यहाँ पे फ्री में बना सकते हैं। और उसकी मदद से दोस्तों आप अपने प्रोडक्ट वगैरह ऐड करिए और प्रोडक्ट सेल करिए और घर बैठे दोस्तों आप अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज का मेरा वीडियो आपका अच्छा लगा होगा और स्टेप बाय स्टेप दोस्तों आपने ये भी सीख लिया होगा कि दोस्तों आप अपना फ्री में ecommerce website कैसे बना सकते हैं। अगर दोस्तों आपको वीडियो से रिलेटेड कोई सवाल जवाब है तो आप मुझे नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो दोस्तों आपको किस टॉपिक पे चाहिए वो भी आप दोस्तों मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर सकते हैं। एक और चीज दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर दोस्तों आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक बटन जरूर प्रेस कर दीजिएगा और साथ ही साथ दोस्तों मेरा जो वीडियो है वो दोस्तों आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स तक भी जरूर शेयर कर दीजिएगा ताकि उनको भी डिजिटल मार्केटिंग और ecommerce रिलेटेड नॉलेज मिल सके। साथ ही साथ दोस्तों मेरे पास आपके लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज हैं। अगर दोस्तों आप एक स्टूडेंट है, आप एक एंटरप्रेन्योर है तो आप मेरे साथ मिलकर दोस्तों काम कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप एक स्टूडेंट है तो आप मेरे साथ मिलकर डिजिटल मार्केटिंग सीख सकते हैं। डिजिटल मार्केटिंग में दोस्तों अपना करियर और फ्यूचर बना सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों अगर आप एक लोकल बिजनेसमैन है, एंटरप्रेन्योर है तो मेरे साथ मिलकर दोस्तों आप digital marketing services ले सकते हैं और digital marketing services लेके दोस्तों आप अपने बिजनेस को ग्रो और एक्सपेंड कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप स्टूडेंट हैं और डिजिटल मार्केटिंग सीखना चाहते हैं या फिर दोस्तों आप एक एंटरप्रेन्योर है और आप digital marketing services लेना चाहते हैं तो आप हमें इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं और यहां से दोस्तों आप हमारी services plus digital marketing course की संपूर्ण जानकारी ले सकते हैं। आज की वीडियो में बस दोस्तों इतना ही। दोस्तों वीडियोस लगातार देखने के लिए और चैनल सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलता हूं दोस्तों आपको एक नई वीडियो में एक नई इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।